दोस्तों, दुनिया की कुछ ऐसी जगहें जहां सबसे ज़्यादा बारिश होती है, इंडिया के Meghalaya में लोकेटेड है। यहाँ मेनली दो जगहें हैं जहां गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स के मुताबिक अर्थ पर हाईएस्ट रेनफॉल रिकॉर्ड की जाती है। मौसिनराम में सालाना 467 इंचेस यानी करीब 39 फीट बारिश होती है और cherrapunji में 463 इंचेस के करीब रेनफॉल रिकॉर्ड किया जाता है। इतनी बारिश के बाद जाहिर है कि यहाँ जीवन आसान नहीं होता होगा। रहने में तकलीफों के बाद भी बाहर की दुनिया से जुड़ने, आने जाने के रास्तों और नदियों को क्रॉस करने के लिए ब्रिजेस की ज़रूरत होती ही होगी। लेकिन मॉडर्न ब्रिजेस के आने के काफ़ी पहले से Meghalaya में रहने वाले खासी ट्राइब के लोग कुछ अलग इन्वेंट कर चुके थे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शगुन पाहवा, स्वागत करती हूं आपका study iq में। आज हम बात करेंगे original root bridges in India के बारे में। दोस्तों, आज का वीडियो नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया में सदियों से उगाए जा रहे पुलों के बारे में है। इन्हें जिंग किंग ज्री या लिविंग रूट्स के नाम से जाना जाता है। जिंग किंग ज्री का मतलब होता है ऐसे पुल जो सांस ले सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, ग्रो किए गए ब्रिजेस। ये सुनने में तो अजीब लग सकता है, लेकिन ये वास्तविक बात है। इंडिजिनस खासी ट्राइब के लोग यहाँ के एनवायरमेंटल कंडीशन में रहने के लिए अडेप्ट कर चुके हैं। ये ब्रिजेस इसी एडेप्टेशन का एक एग्जाम्पल है। ये ब्रिजेस खासी लोगों के लिए तो फायदेमंद है ही, ये क्लाइमेट के लिए भी बहुत क्रूशियल है। यहाँ तक कि कई देशों में वैज्ञानिक तक भी अब इन ब्रिजेस को क्लाइमेट चेंज से लड़ने के लिए एक वायबल ऑप्शन की तरह स्टडी कर रहे हैं। आज की इस वीडियो में हम इन ब्रिजेस की हिस्ट्री को ट्रेस करते हुए ये डिस्कस करेंगे कि इन्हें कैसे बनाया जाता है। साथ ही साथ ये भी देखेंगे कि इनकी क्लाइमेट चेंज में क्या इंपॉर्टेंस हो सकती है। चलिए शुरू करते हैं। What is living root bridge? दोस्तों, इंडिया में मॉनसून सीजन जून से सितंबर के बीच में रहता है। ऐसे में Meghalaya में नदियां उफान पर होती हैं और लोकल कम्युनिटीज बाहरी दुनिया से अलग हो जाती है। हिस्टोरिकली खासी ट्राइब के लोगों ने बैम्बू के ब्रिजेस बनाए थे, लेकिन इन ब्रिजेस के साथ दिक्कत ये थी कि वो आंधी तूफान में टिक नहीं पाते थे। इसके साथ ही साथ वो जल्दी डिकम्पोज भी हो जाते थे। तो इसका एक अच्छा विकल्प धीरे-धीरे खासी लोगों ने डेवलप कर लिया। उन्होंने एक पेड़ को ब्रिज में बदलना शुरू कर दिया। उन्होंने इंडियन रबर प्लांट के साथ, जिसे इंडियन रबर फिग भी कहते हैं, एक्सपेरिमेंट शुरू किया। इस पेड़ का साइंटिफिक नाम है फाइकस इलास्टिका, जो फिग जनरेशन की एक स्पीशीज है।
इस पेड़ के रूट्स कुछ जमीन में और कुछ बाहर निकले होते हैं। इन जड़ों को मोड़ के बांधकर एक ब्रिज लाइक स्ट्रक्चर बनाया जा सकता है। खासी ट्राइब के लोगों ने एग्जैक्टली यही किया। दोस्तों, एक लिविंग root bridge के ग्रो करने की प्रोसेस ना ही छोटी है और ना ही सिंपल। एक ब्रिज के ग्रो करने और मोड़कर एक ब्रिज की तरह काम आने में 10 साल से 30 साल का वक्त लगता है। नेचुरल ग्रोथ के वक्त ही रूट्स को बेंड कर उनको ग्रेजुअली ब्रिज के रूप में आर्किटेक्चरल स्ट्रक्चर में डाला जाता है। फाइकस इलास्टिका की टेंडेंसी होती है कि वो आपस में मजबूती से जुड़ जाते हैं। इस प्रोसेस को इनोस्कुलेशन कहा जाता है। जब ये पूरा डेवलप हो जाता है तब सदियों तक स्टैंड करता है। ये एक बार में 35 से 50 लोगों का वजन सहने की क्षमता रखता है। अब सवाल ये है कि इन्हें कब बनाना शुरू किया गया? हिस्ट्री ऑफ living bridges, इस सवाल का कोई जवाब नहीं है, क्योंकि खासी ट्राइब के लोग भी इन ब्रिजेस का इतिहास नहीं जानते हैं। बीबीसी की एक रिपोर्ट में इन ब्रिजेस के ट्रेसेस 180 साल पहले से मिलना मेंशन किया गया है। स्टडीज यहाँ तक बताती हैं कि इन ब्रिजेस में से कुछ 600 साल पुराने भी हैं, लेकिन ये उससे भी पहले से मौजूद हो सकते हैं। लिविंग रूट्स ब्रिजेस के पहले रिटन रिकॉर्ड्स में से कुछ 1844 में journal of Asiatic Society of Bengal में मिलते हैं। ये लेफ्टिनेंट हेनरी यूल द्वारा cherrapunji के सोहरा के बारे में लिखे गए हैं। ये living roots bridges Meghalaya की खासी हिल्स रीजन में मौजूद डेंस वैलीज में हर जगह मिल जाते हैं। इनमें से सबसे बेहतरीन और सबसे famous root bridge Umshiang double decker bridge है, जो 180 साल से भी ज्यादा पुराना है। ये ब्रिज cherrapunji से 10 किलोमीटर साउथ में नॉनग्रिएट नाम के एक छोटे से गांव के बाहर उमशियांग रिवर पर मौजूद है। बीबीसी की 2015 की एक रिपोर्ट बताती है कि विलेजर्स इस पर एक थर्ड लेवल भी ऐड कर रहे हैं ताकि ज्यादा टूरिस्ट यहाँ आने के लिए अट्रैक्ट हों। इन ब्रिजेस को बनाने के लिए खासी लोग नदी के दोनों किनारे पर इस्तेमाल में ली जाने वाली स्पीशीज के एक-एक पौधे लगाते हैं। जैसे जैसे ये पेड़ बड़ा होता है, लोग इन पेड़ों को मोड़कर एक मेकशिफ्ट ब्रिज के ऊपर परमानेंट लिविंग ब्रिज की तरह ढालते हैं। मेकशिफ्ट ब्रिज दरअसल नदी के दोनों किनारे पर पनप रहे पेड़ों के रूट्स को एक दूसरे की ओर मोड़ता है। एक बार पूरा डेवलप हो जाने के बाद ये ब्रिज मजबूत हो ही जाता है। Living roots bridges West Jaintia Hills district और ईस्ट खासी हिल्स डिस्ट्रिक्ट में मिलते हैं।
जैंतिया हिल्स में ये ब्रिजेस खोंगला, पाडू, कुदेंग थाईमाई एंड कुदेंग रिम एटसेट्रा गांव में पाए जाते हैं। ईस्ट खासी हिल्स में ये ब्रिजेस cherrapunji यानी सोहरा के आसपास के गांव जैसे नॉनग्रियात, मेतेंग, लेकिनसियू एटसेट्रा में पाए जाते हैं। Meghalaya के अलावा ये ब्रिजेस नागालैंड में भी मिलते हैं। इंडिया के अलावा इस तरह के ब्रिजेस इंडोनेशिया में बादुई नामक एथनिक ग्रुप के लोगों ने सुमात्रा आइलैंड में जम्बातन और जावा के बेंतेन प्रोविंस में बनाए हैं। दोस्तों, ये तो इस लिविंग ब्रिज की कहानी थी, लेकिन इन ब्रिजेस का एनवायरनमेंट पर क्या पॉजिटिव इम्पैक्ट है? Living root bridge holds future. दोस्तों, हम जानते हैं कि दुनिया क्लाइमेट चेंज को लेकर काफ़ी परेशान है। कार्बन डाइऑक्साइड और कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ कई ग्रीन हाउस गैसेस हैं जो अर्थ को गर्म कर रही हैं। हमारे कोल, फॉसिल फ्यूल्स और अनसस्टेनेबल एनर्जी के इस्तेमाल से आने वाले वक्त में क्लाइमेट पर बुरा असर होना तय है। ऐसे में केवल फ्यूल में ही नहीं बल्कि रहन सहन में भी हमें ऐसे बदलाव लाने की ज़रूरत है जो पर्यावरण को नुकसान ना पहुंचाए। हमें बिल्डिंग्स, रोड्स, ब्रिजेस एटसेट्रा भी एनवायरनमेंट फ्रेंडली बनाने की ज़रूरत है। जर्मनी की टेक्निकल यूनिवर्सिटी ऑफ म्यूनिक के कुछ रिसर्चर्स ने Meghalaya में खासी और जैंतिया हिल्स में मौजूद 77 लिविंग रूट्स ब्रिजेस को तीन साल में यानी 2015, 2016, 2017 में इन्वेस्टिगेट किया था। इन रिसर्चर्स ने लिविंग रूट्स ब्रिजेस की structural properties, history, maintenance, morphology और इकोलॉजिकल सिग्निफिकेंस एटसेट्रा को स्टडी किया था, जो साइंटिफिक रिपोर्ट्स नामक जर्नल में पब्लिश हुई थी। इस स्टडी में बताया गया था कि इन ब्रिजेस को फ्यूचर में होने वाले बोटैनिकल आर्किटेक्चर प्रोजेक्ट्स में रेफरेंस पॉइंट की तरह कंसिडर किया जा सकता है। कन्वेंशनल ब्रिजेस के ऑपोजिट ये लिविंग ब्रिजेस न केवल खुद का बिल्डिंग मटेरियल प्रोड्यूस करते हैं, बल्कि ये ग्रीन हाउस गैसेस जैसे कार्बन डाइऑक्साइड को पूरी जिंदगी एब्जॉर्ब करते हैं। इन ब्रिजेस के कारण सॉइल स्टेबल रहती है और नदी के किनारों में लैंडस्लाइड्स नहीं होते। जबकि कन्वेंशनल ब्रिजेस सॉइल की लेयर्स को कमजोर करते हैं, लेकिन इन लिविंग ब्रिजेस की रूट्स सॉइल इरोजन को होने से रोकती हैं। टेक्निकल यूनिवर्सिटी ऑफ म्यूनिक के एक प्रोफेसर फर्डिनेंड ल्यूडविग इन ब्रिजेस को तेरह साल से स्टडी कर रहे हैं। Meghalaya के एक लोकल सिटीजन और बायोडाइवर्सिटी इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के साइंटिस्ट साल्वाडोर लिंगडो कहते हैं कि ये बातें केवल फाइकस इलास्टिका स्पीशीज के लिए ही नहीं, बल्कि कई स्पीशीज के लिए सही मानी जाती है। लेकिन फाइकस इलास्टिका Meghalaya के इकोसिस्टम में पर्टिकुलरली इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है।
साल्वाडोर का काम हिमालयाज में कंजर्वेशन पर फोकस्ड है। उनके मुताबिक फिग ट्रीज स्पीशीज अपने आसपास बायोडाइवर्सिटी प्रमोट करने के लिए एक फ्रेमवर्क स्पीशीज मानी जाती है। ये पेड़ एनिमल्स को हैबिटेट देने, मॉस ग्रो करने, बर्ड्स और स्क्विरल्स को हैबिटेट देने जैसे काम करते हैं। इन रूट ब्रिजेस को बाग डियर और क्लाउडेड लेपर्ड्स भी इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों, यूरोप में भी अब इस तरह के नेचुरल आर्किटेक्चर्स को अपनाया जा रहा है। ल्यूडविक का कहना है कि खासी के लोगों को नेचर के साथ ढलना आ चुका है, क्योंकि वो हमेशा से नेचर के साथ ही रह रहे हैं। लेकिन यूरोप में क्लाइमेट अलग है, जहां फाइकस इलास्टिका एक वायबल ऑप्शन नहीं है। यहाँ पर कॉम्प्रोमाइज किया गया और एक्सपेरिमेंट्स में प्लैटिनस हिस्पैनिका नामक एक ट्री का इस्तेमाल किया जाता है। इसे लंदन प्लेन ट्री भी कहते हैं। ल्यूडविक कहते हैं कि खासी कम्युनिटी को नेचर और इकोसिस्टम एक साथ इंटरैक्ट करने का गहरा नॉलेज है। उनकी टीम यूरोप में खासी ट्राइब के लोगों की प्रोसेस को पूरी तरह तो नहीं अपना पाई है, पर डिजिटल टूल्स के इस्तेमाल से प्रोसेस को कॉपी करना जारी है। दोस्तों, ये केवल सस्टेनेबल डेवलपमेंट की ओर कदम नहीं है, बल्कि ये एक रीजेनरेटिव फ्यूचर की ओर बड़ा कदम माना जा रहा है। सस्टेनेबल ग्रोथ में ह्यूमंस नेचुरल एनवायरनमेंट को डैमेज और डिग्रेड करना कम कर देते हैं, लेकिन रीजेनरेटिव ग्रोथ में एनवायरनमेंट को दोबारा ग्रो किया जाता है। तो दोस्तों, क्या ये ब्रिजेस अर्बन सेटअप में वास्तव में इस्तेमाल किए जा सकते हैं? Urban settlement versus living root bridges. Living root bridges को लेकर क्या अप्रोच रखना चाहिए और इसमें किन किन टेक्निक्स को यूज किया जाएगा, ये सभी बातें अभी अर्ली रिसर्च फेज में हैं। ल्यूडविक के मुताबिक आइडिया ट्रांसफर पर फिलहाल बातें जारी हैं, लेकिन प्रोजेक्ट्स को लेकर कोई कॉन्क्रीट प्लान नहीं है। दोस्तों, इसके अलावा प्लांट की लाइफ भी पोल्यूशन के साथ कम होती है। बढ़ते टूरिज्म के कारण Meghalaya में ही मौजूद रिवाई रूट ब्रिज और उमशियांग डबल डेकर ब्रिज की हेल्थ बिगड़ती नजर आ रही है। द लिविंग रूट फाउंडेशन के फाउंडर कोंगथुआ का कहना है कि पिछले 10 सालों में इन ब्रिजेस की हेल्थ पर मॉडर्न आर्किटेक्चर के कारण एडवर्स इफेक्ट हुआ है। इन ब्रिजेस के आसपास कंक्रीट फुटपाथ्स, बिल्डिंग्स बनाने जाने से नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है। दोस्तों, फाइकस इलास्टिका एक स्ट्रॉन्ग और रोबस्ट ट्री है। ऐसे में एक बेसिक सवाल कि क्या अर्बन एनवायरनमेंट में ये ब्रिजेस हो सकते हैं या नहीं? उसका जवाब होगा हाँ, हो सकते हैं। हमें सिविक प्लानिंग और गुड गवर्नेंस के साथ ही साथ ये भी इंश्योर करना होगा कि इन ब्रिजेस को कोई डैमेज ना करे। हम टेक्नोलॉजिकल एडवांसेस के पहले नेचर के साथ चलते थे, लेकिन अब ह्यूमंस इस बात को भूल चुके हैं। लेकिन अगर फ्यूचर में ह्यूमन स्पीशीज नेचर के साथ चलना वापस सीखती है तो इन ब्रिजेस और ऐसे नेचुरल आर्किटेक्चर को समझना क्रूशियल है।